NPCIL में जो है वैकेंसी आया है अप्रेंटिस के लिए, और जो लोग जिन जो बच्चे का जो है आईटीआई कंप्लीट है तो बिल्कुल आप यहां पे अप्रेंटिस कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पे आपका क्वालिफिकेशन कितना है, एज कितना है और स्टेपेंड के तौर पे आपको कितना मिलेगा, सब कुछ मैं एकदम डिटेल में बताता हूं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का जॉब नोटिफिकेशन, जो कि Official Notification है। Official Pdf के Official Pdf से ही हम आपको बताते हैं, कोई इधर उधर का बात बिल्कुल नहीं बताते हैं, ठीक है। तो बेल आइकन जो है आप लोग जरूर दबाइए और आपको हमेशा जो है जॉब अपडेट्स मिलता रहता है हमारी सरकारी नौकरी चैनल पे, तो आप जो है वीडियो को लाइक भी करें। तो Nuclear Power Corporation of India Limited NPCIL का जो होता है वो फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अब यहां पे आगे बढ़ते हैं तो आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि, last date for receiving of application, सबसे पहले आवेदन तिथि मेंशन कर दिया है 15/7/2022 से पहले जो है आप इस फॉर्म को जरूर भर लीजिएगा, नहीं तो फिर नहीं भराएगा आगे। चलिए आगे आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे NPCIL is a premier public sector enterprise under department of atomic energy government of. चलिए ये जो है उसके बारे में दिया हुआ है, हम उसके बारे में नहीं जानेंगे। हम जो है निर्धारित ट्रेड जो है आईटीआई का जो है उसके बारे में, इलेक्ट्रीशियन का 47 पोस्ट है, फीटर के लिए 2047 है और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए 18 है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए 18 है और यहाँ पे पीएसएसए कोपा के लिए 10 है और वेल्डर के लिए 10 है, टर्नर के लिए 10 है और मशीनिस्ट मैकेनिस्ट के लिए मैकेनिस्ट के लिए जो है आपका 8 है, मशीनिस्ट बोलते हैं इसको, ठीक है। और यहाँ पे बात करें तो refrigeration and air conditioning mechanic 9 है और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो आई है 177 आया है। कुछ दिन पहले भी यहाँ पे जो है NPCIL में आईआईटी बच, आईटीआई के बच्चों के लिए जो है पोस्ट आया था अप्रेंटिसशिप ही करने के लिए, मगर उसमें नंबर ऑफ सीट्स जो थे वो बहुत कम था। मगर इस बार फिर से जो वैकेंसी आया है उसमें नंबर ऑफ पोस्ट काफी ज्यादा है, 177 के बराबर। एक साल का होता है अप्रेंटिसशिप, सबको पता है। डिग्री की बात करें आपका क्वालिफिकेशन तो सेम बात है कि ITI in electrician, ITI in fitter, fitter का है तो फीटर का चाहिए, सीधा सा बात है। ITI in instrument mechanic trade, ITI in electronic mechanic, तो जो आप में जिस सेक्टर में भरना चाहते हो उसका आपके पास डिग्री होनी चाहिए, ठीक है बात। अब यहां पे आगे की बात करें, योग्यता की बात करते हैं। योग्यता में देखिए द मिनिमम एज ऑफ, पहले तो एज का दे दिया है, द मिनिमम एज ऑफ, ये हिंदी इंग्लिश दोनों में है ये फॉर्म, ठीक है। The minimum age of the application should not be below 14 year and maximum age limit is 24। यानी कि यहां पे जो लोग जो छोटे छोटे मतलब 14 साल के पहले के बच्चे नहीं भर सकते, उसके बाद वाले इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। 24 वर्ष से कम होना चाहिए एज। कैंडिडेट्स कब तक? 15/7/2022 तक। Age relaxation up to 5 year for 5 साल के लिए जो है एससी एसटी को, और 3 साल का जो है ओबीसी के, और 10 साल का पीडब्ल्यूडी के लिए है। ये हो गया क्लियर बात, ठीक है। पूर्व प्रशिक्षण छोड़ देने वाले शिक्षु उम्मीदवार आवेदन के लिए प्राप्त नहीं है। तो यहाँ पे जो आप पहले छोड़ दिए हो ना, तो बिल्कुल आप इसके लिए नहीं भर सकते इस फॉर्म को। अब जो है हम लोग आगे बढ़ें। अब देखिए कितना Salary मिलेगा, क्या मिलेगा, यहां पे मेंशन किया हुआ है। Stipend fitter, turner, machinist, electrician, instrument mechanic, electronic mechanic, refrigeration and air conditioning mechanic को यहां पे आपको 8,855 रुपया Salary मिलेगा, एक तरह से स्टेपेंड के तौर पे, ठीक है, सहायक राशि जिसको बोलते हैं। उसके बाद administration assistant, computer operator and programming assistant welder को जो है सतहत्तर सौ रुपया, सात हजार सात सौ रुपया के आसपास मिलेगा। रिजर्वेशन जो है यहाँ पे सीधा सा बात है, S C, S T, OBC, PWBD, EWS applicable engagement, ये हाँ इनको मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आगे बढ़ता हूं, आगे the candidate will be short listed for training on the basis of mark obtained in their ITI standard course. तो अगर आपका सिलेक्शन उसी आधार पे होगा, आईटीआई में अगर आपको ज्यादा नंबर है अपने डिपार्टमेंट से तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन होगा, श्योर शॉट रहिए आप, ठीक है। अब जो है यहां पे मैं आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं, ये सब चीज जो है उतना मायने नहीं रखता है, मैं मेन चीज पे बात करता हूं। सबसे पहले तो 15/7/2022 जो था वो लास्ट डेट था। आवेदन आपको कहां करना है, www.npcil.nic.in पे आप जाइएगा, वहां पे आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ध्यान देना, ठीक है। Nuclear power of corporation of India limited, यहां ये वैकेंसी का नाम है। तो यहां पे जो है ये फॉर्म भरने का तरीका है कि आप फॉर्म कैसे भरोगे, ठीक है। तो ये फॉर्म अगर आप लोग चाहते हो कि सर फॉर्म भराना भी मुझे सिखा दीजिए, तो बिल्कुल आप वीडियो में कमेंट करिए, मैं आपको इस, इसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा और आप वहां आप हमें कमेंट करेंगे तभी हम वीडियो बनाएंगे, अदरवाइज फॉर्म तो सब लोग भर लेता है। तो आपके पास इतने सारे ट्रेड हैं, सभी बच्चे जो है आईटीआई के इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और अप्रेंटिसशिप आप बिल्कुल कर सकते हो। तो इस चैनल को आप लोग प्यार दीजिए, अपना सब्सक्राइब करिए, हर अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाइए, शेयर करवाइए, और जो लोगों को जो है जॉब अपडेट्स का हमेशा जरूरत पड़ता है उनको ये चैनल जरूर शेयर करिए। Thank you so much, मिलते हैं एक नए अपडेट्स के साथ।